Hello friends, welcome to AB Academy Dumka. AB Academy Dumka में आपका स्वागत है। कल हम लोगों ने रक्त परिसंचरण तंत्र के बारे में पढ़ा था। कल की जो क्लास हुई थी हमारी वो रक्त परिसंचरण तंत्र, ब्लड circulatory system के बारे में हुआ था। तो आज हम लोग रक्त परिसंचरण तंत्र के जो क्वेश्चन आंसर है, एमसीक्यूज़ हैं, उसमें से वैसे एमसीक्यूज़ को करेंगे जो एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। कंपटीशन के कोई भी एग्ज़ाम जो होती है रक्त परिसंचरण तंत्र से अधिकतर वे सवाल पूछे जाते हैं। तो चलिए उसके हम लोग अब डिस्कस करते हैं एक एक करके, सवालों को देखते हैं। सवालों को देखने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एवं शेयर करें, साथ ही नोटिफिकेशन बिल को प्रेस कर दें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए आज हम लोग शुरू करते हैं। आज हम लोग 10 एमसीक्यू करेंगे रक्त परिसंचरण तंत्र के बारे में, वैसे प्रश्न जो अक्सर आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए, सबसे पहला सवाल हमारा है कि रक्त के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? रक्त के शुद्धिकरण के प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो देखिए, आपके शरीर में जब आप खाना खाते हैं, प्रोटीन का इंटेक करते हैं, तो आपके शरीर में बहुत सारे अपशिष्ट पदार्थ भी बनते हैं जिसको क्रिएटिनिन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्रिएटिनिन, ठीक है। और आपके शरीर से अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालना भी जरूरी है, है ना। तो जब आपके शरीर से अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालना जरूरी है तो इस कंडीशन में क्या करती है, आपके शरीर का शरीर में जो रक्त है, ब्लड है, उसका फिल्ट्रेशन होती है। कहाँ होती है? तो किडनी में होती है। कहाँ होती है? किडनी में होती है। किडनी क्या करती है, आपके शरीर से जो अपशिष्ट पदार्थ है उसको बाहर कर देती है और ब्लड को छानकर फिर आपके शरीर में वापस भेज देती है, है ना। तो यहाँ पे सवाल पूछा गया है रक्त के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं। तो हम अगर ऑप्शन को देखते हैं तो हमें ऑप्शन क्या क्या मिलता है? तो हमें ऑप्शन मिलता है पैरालिसिस, डायलिसिस, क्लाइसिस, हिलोलिसिस। जिनमें से मेरा आंसर क्या होना चाहिए, हमारे जो आंसर है वो क्या होनी चाहिए? थोड़ी सी लाइट की इश्यू है, शायद आप लोगों को दिख रही होगी। तो रक्त के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? रक्त के शुद्धिकरण की जो प्रक्रिया है तो इसको कहते हैं आपका डायलिसिस। डायलिसिस क्या होता है? आपके रक्त को शुद्धिकरण की प्रक्रिया को डायलिसिस कहते हैं। आपके रक्त रक्त के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को डायलिसिस कहते हैं। ठीक है, ऑप्शन बी में आपको दिख रहा है यहाँ पे डायलिसिस, तो इसको रक्त के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को डायलिसिस कहते हैं। डायलिसिस दो तरह से, आपके शरीर में जो किडनी होती है ये आपके शरीर में रक्त की डायलिसिस करती है, और दूसरी होती है अगर किडनी किसी की खराब हो जाए तो उस कंडीशन पे डायलिसिस की जाती है मशीन के द्वारा। ठीक है ना। तो अगर हम कहें कि रक्त के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, तो रक्त के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को डायलिसिस कहते हैं, है ना। चलिए अगले सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं। सवाल है, सामान्यतः मनुष्य के शरीर में रक्त की मात्रा होती है कितनी? सामान्य से मनुष्य के शरीर में रक्त की मात्रा, मनुष्य के जो शरीर में रक्त की मात्रा कितनी होती है? ठीक है, तो मनुष्य के शरीर में रक्त की मात्रा आपके भार का सात परसेंट होता है, सात परसेंट होती है रक्त। अगर हम लीटर में कहें तो पाँच से छः लीटर रक्त होता है। कितने लीटर होती है? पाँच से छः लीटर। कल हमने आपको बताया था कि मानव शरीर में लगभग पाँच लीटर रक्त होती है। ठीक है, अगला सवाल है आपका, तो पाँच से छः लीटर आपको तो ये पता चल गया कि ये जो आपका ऑप्शन है पाँच से छः लीटर, ये आपका सही आंसर है कि मनुष्य के शरीर में रक्त की मात्रा पाँच से छः लीटर होती है। चलिए अगले सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं। देखिए कहता है ल्यूकेमिया या फिर रक्त कैंसर का लक्षण निम्न में से किसकी असामान्य वृद्धि है? किसकी असामान्य वृद्धि है? मतलब बात आपको यूँ कही जा रही है कि अगर आपके शरीर में ल्यूकेमिया या रक्त कैंसर है तो किस चीज़ की वृद्धि होगी? तो हम लोग जानते हैं कि आपके जो श्वेत रक्त कणिकाएँ हैं, श्वेत रक्त कणिकाएं, ये श्वेत रक्त कणिकाएं जिसको डब्ल्यूबीसी बोलते हैं, अगर आपके शरीर में डब्ल्यूबीसी का अधिकता हो जाए तो उस कंडीशन को हम लोग क्या कहते हैं? उस कंडीशन को कहते हैं हम लोग ल्यूकेमिया या फिर रक्त कैंसर। ठीक है, और आपके शरीर में अगर लाल रक्त कणिकाओं की कमी हो जाए, आपके शरीर में अगर लाल रक्त कणिकाओं की कमी हो जाए तो उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं एनीमिया। उसको क्या कहते हैं? एनीमिया या अल्परक्तता कहते हैं। और डब्ल्यूबीसी की अधिकता हो जाए तो ल्यूकेमिया या फिर रक्त कैंसर, ब्लड कैंसर के लक्षण है ये। चलिए अगले सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं।
सवाल है कि निम्नलिखित प्राणियों में किसमें खुला रक्त परिसंचरण तंत्र होता है? निम्नलिखित प्राणियों में किसमें खुला रक्त परिसंचरण तंत्र होता है? मतलब आपका जो रक्त परिसंचरण तंत्र है वो खुला होता है, ओपन होता है, open blood circulation system. Which of the following creature has open blood circulation system? तो हम लोग जैसे कि जानते हैं ये जो झींगा है, झींगा श्रिम्प, तो झींगे में क्या होती है? आपका खुला रक्त परिसंचरण तंत्र होता है, खुला रक्त परिसंचरण तंत्र होता है। किसमें होता है? तो झींगे में होता है। झींगा जो है ये आपका सही आंसर है। ठीक है, चलिए अगले सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं। सवाल पूछा गया है कि सर्वग्राही ग्राही रक्त समूह क्या है? सर्वग्राही, सर्वग्राही रक्त समूह क्या है? तो सर्वग्राही का मतलब होता है यूनिवर्सल एक्सेप्टर। यूनिवर्सल एक्सेप्टर मतलब वैसे रक्त समूह जो सभी किसी भी ब्लड ग्रुप वाले रक्त समूह जो है उसका ब्लड वो ले सकते हैं, वो सभी को दे नहीं सकते, बल्कि सभी से क्या कर सकते हैं, ले सकते हैं। तो जैसे कि हम लोग जानते हैं हमारी जो ए बी रक्त समूह होती है उसको यूनिवर्सल एक्सेप्टर बोला जाता है, मतलब सर्वग्राही, वो सभी से लेने वाले होते हैं, लेने वाले होते हैं ना, वो देने वाले नहीं होते हैं। इसी प्रकार आपसे और एक सवाल पूछा जाता है कि सर्वदाता रक्त समूह किसको कहते हैं? तो जैसे कि हम लोग जानते हैं सर्वदाता रक्त समूह ओ ग्रुप वाले को बोला जाता है, जिनका रक्त समूह ओ है उनको यूनिवर्सल डोनर या सर्वदाता रक्त समूह कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि जो ओ ग्रुप वाले रक्त समूह होते हैं उनके शरीर में या उनके ब्लड में किसी प्रकार का कोई भी एंटीजन नहीं होता है, कोई भी प्रतिजन नहीं होता है, एंटीजन नहीं होता है, जिसके वजह से वो किसी भी ब्लड ग्रुप वाले को रक्त दे सकते हैं। ठीक है, ए वाले में, ए ग्रुप वाले में ए प्रतिजन होता है, बी ग्रुप वाले में बी प्रतिजन होता है, ए बी वाले में ए और बी दोनों प्रतिजन होता है, जबकि ओ में कोई प्रतिजन नहीं होता है। इसी वजह से ओ को सर्वदाता रक्त समूह कहते हैं और ए बी को सर्वग्राही रक्त समूह कहते हैं, क्योंकि उसमें ए और बी दोनों प्रकार के प्रतिजन होती है, इसलिए किसी का भी ब्लड हम दे दें ए बी वाले को, उनके शरीर में वो काम कर जाता है। ठीक है, तो यहाँ हमें पूछा गया था सर्वग्राही रक्त समूह है मतलब यूनिवर्सल एक्सेप्टर कौन सी है। तो जैसे कि हम लोग देख पा रहे हैं, है ना, सर्वग्राही, तो ए बी, ये ऑप्शन सी जो है ए बी है ना, ऑप्शन सी ए बी। ठीक है, अगले सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं हम लोग। चलिए, सवाल दिख रही है। हम्म, यहाँ पे सवाल आपको पूछा गया है कि लब और डब शब्द निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? लब डब, लब और डब, लब डब शब्द किससे संबंधित है? जैसे कि हम लोग जानते हैं लब डब शब्द जो है वो हृदय से संबंधित है, क्योंकि आपके हृदय की जो धड़कन है ना वो कैसा आवाज़ करता है, हम लोग कहते हैं धक धक करता है, धक धक नहीं है, उसका जो साइंटिफिक टर्म में जो बोला जाता है उसको लब डब बोला जाता है। उनकी आवाज़ कैसे होती है? लब डब, है ना। तो यहाँ पे शब्द शब्द जो है लब और डब निम्नलिखित में किससे संबंधित है? तो आपका आंसर हो जाएगा हृदय से संबंधित है। किससे संबंधित है? हृदय से संबंधित, हृदय से संबंधित है, ठीक है। ये ऑप्शन बी में जो दिख रहा है, ठीक है। चलिए अगले सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि इनमें से रक्तदाब मापी यंत्र कौन सा है? मतलब ब्लड प्रेशर को किससे नापा जाता है? आपको अगर सीधे तौर पे सवाल पूछा जाए तो सवाल कर रही है कि इनमें से रक्तदाब मापी यंत्र कौन सा है, मतलब ब्लड प्रेशर को इनमें से किससे मापा जाता है। तो जैसे कि हम जानते हैं कि आपका स्फेग्नोमैनोमीटर जो है ये रक्तदाब को मापता है, जो कि आपके ऑप्शन डी में दिख रही है, दिख रही है ना यहाँ ये, है ना। तो ऑप्शन डी में है स्फेग्नोमैनोमीटर, तो स्फेग्नोमैनोमीटर से आपके रक्तदाब को मापा जाता है। एक साधारण मनुष्य की रक्तदाब कितनी होती है? 120 बाई अस्सी, ठीक है। एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तदाब कितना होती है? 120 बाई अस्सी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। चलिए अगला सवाल हमें पूछा गया है कि किसी मनुष्य की रुधिर वाहिकाएं की त्रिज्या अगर कम हो जाए तो रक्तदाब पे क्या असर पड़ेगा? मतलब आपकी जो रुधिर वाहिकाएं हैं, ब्लड वेसल्स हैं, अगर उसकी जो त्रिज्या है वो छोटी पड़ जाए, मतलब उसका रेडियस कम हो जाए, त्रिज्या कम हो जाए, तो अगर कोई भी पाइप है, अगर आप पाइप से पानी छिड़कते हैं, देखिएगा नल से लगा के या मोटर से लगा के, उसके जो मुंह को दबा देते हैं ना, पाइप के मुंह को दबाते हैं, तो रक्त का दाब क्या होता है, पानी का जो प्रेशर है वो क्या होता है, बढ़ जाता है, फुहारा टाइप से निकलता है ना अगर उसको पकड़ लेते हैं तो, तो उसमें क्या होता है, प्रेशर बढ़ता है। तो वैसा ही सवाल हमें पूछा गया है, यदि किसी मनुष्य की रुधिर वाहिकाएं की जो त्रिज्या है वो कम हो जाए तो रक्तदाब क्या होगा, ऑब्वियसली बढ़ेगा, ऑब्वियसली बढ़ेगा ना, क्योंकि उसका जो रेडियस है वो कम हो रहा है, मतलब वहाँ पे जो जितना जाना चाहिए उससे उसका साइज छोटा हो गया, तो प्रेशर तो बढ़ जाएगा, ब्लड का प्रेशर बढ़ जाएगा, है ना। चलिए अगले सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं।
तो इसमें आपको दिख रही है कि option D, sorry option A जो है, ऑप्शन ए में क्या कहा गया है कि यदि किसी मनुष्य की रक्त रुधिर वाहिकाएं की त्रिज्या कम हो जाए तो रक्तदाब क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। ठीक है, अगले सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं। अब सवाल पूछा गया है आपसे कि रक्त के जमाव के लिए आवश्यक खनिज है। रक्त का जमाव, आपके जो रक्त जमता है तो रक्त के जमाव के लिए आवश्यक खनिज कौन सा है, कौन सा खनिज जरूरी है जिससे रक्त जमेगा। ठीक है ना, ये ऑप्शन थोड़ी सी देख के कंफ्यूजन हो रही है आप लोगों को, हो सकता है पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, सोडियम। तो एक बात तो कंफर्म हो जाए कि पोटेशियम और सोडियम तो होगा नहीं, पोटेशियम और सोडियम तो होगा नहीं। रही ऑप्शन मेरे कैल्शियम और मैग्नीशियम। तो रक्त के जमाव के लिए आवश्यक खनिज आपका क्या है, तो मैग्नीशियम। रक्त के जमाव के लिए आवश्यक खनिज कौन सा है, तो मैग्नीशियम होगा। कौन सी होगी, मैग्नीशियम। कौन सी होगी, मैग्नीशियम। यहाँ दिख रही है ना मैग्नीशियम, यही आपका सही आंसर है। ठीक है, रक्त के जमाव के लिए मैग्नीशियम आवश्यक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दसवें नंबर सवाल की ओर। रक्त के स्कंदन के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक है? रक्त के स्कंदन के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक है? मतलब खून के कहीं पे अगर आपके कट जाती है, चोट लग जाती है, जहाँ से खून बह, बह रही है, वहाँ खून का जमना या रक्त का बंद होना, स्कंदन होना, जम जाना। Which vitamin is necessary for, for the equilibrating of blood, मतलब रक्त के जमाव के लिए, स्कंदन के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक है? जब आपको विटामिन की बात कही जा रही है तो हम लोग जैसे कि जानते हैं विटामिन के की कमी से रक्त में रक्त का थक्का नहीं जमता है। तो अगर के रहेगा विटामिन तो रक्त का थक्का बनेगा, रक्त का स्कंदन होगा। तो ऑप्शन डी में आपका दिख रहा है कि विटामिन के, ऑप्शन डी में दिख रहा है ना विटामिन के, तो विटामिन के जो है ये आपका सही आंसर होगा कि विटामिन के के कारण आपका रक्त का स्कंदन होता है, रक्त जमता है, कहीं पर कट लग जाता है, खून बहना बंद हो जाती है। सवाल यहाँ पे यह भी पूछा जाता है कौन सी प्रोटीन है जो रक्त के स्कंदन में सहायक है, कौन सी प्रोटीन रक्त के स्कंदन में सहायक है? तो जैसे कि हम लोग जानते हैं रक्त के स्कंदन के लिए फाइब्रिनोजन और प्रोथ्रोम्बिन जो है रक्त के स्कंदन के लिए आवश्यक होती है, ये आवश्यक प्रोटीन है। कौन सी? फाइब्रिनोजन और प्रोथ्रोम्बिन। और अगर आपके शरीर के अंदर रक्त वाहिकाओं के अंदर, वर्ल्ड ब्लड वेसल्स के अंदर रक्त का थक्का नहीं जमता है तो उसका वजह क्या है?
तो जैसे कि हम लोग जानते हैं कि हमारे शरीर में हिपेरिन नामक प्रोटीन होती है। कौन सी नामक, कौन सी प्रोटीन? हिपेरिन नामक प्रोटीन आपके शरीर के भीतर, मतलब आपके शरीर के जो भीतर जो रक्त दौड़ रही है उसको थक्का बनने से रोकता है, मतलब ब्लड क्लॉट्स होने से रोकता है। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। एक सवाल आपको ये भी पूछा जाता है कि आपका जो रक्त परिसरण, परिसंचरण तंत्र है, इसकी खोज किसने किया है? रक्त परिसंचरण तंत्र। और दूसरी सवाल आपसे ये पूछा जाता है, रक्त समूहों की खोज किसने किया है? रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज विलियम हार्वे ने किया है। रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज किसने किया है? तो विलियम हार्वे ने की है, ठीक है। और रक्त समूह की खोज लैंडस्टीनर ने किया है। रक्त समूह की खोज किसने किया है? लैंडस्टीनर। तो अगर आपको कहीं एग्जाम में रक्त समूह की खोज किसने किया है पूछा जाए तो लैंडस्टीनर आप उत्तर जवाब देंगे। और रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज किसने किया है तो विलियम हार्वे आपका सही आंसर होगा, ठीक है। और एक सवाल आपको ये पूछा जाता है कि रक्त का जो pH है, pH वैल्यू कितना होता है? तो रक्त का जो pH मानिए pH वैल्यू 7.4 होता है। रक्त का pH वैल्यू कितना होता है? 7.4। प्रकृति कैसा होता है? तो हल्का क्षारीय होता है। हल्का कैसा होता है? क्षारीय होता है, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत आप लोगों को नहीं होनी चाहिए। हमने कल ये सारी चीज़ों पर डिस्कस किया था, आज हमने इस MCQs को लाया ताकि दिक्कत ना हो। और किसी भी एग्जाम जो प्रतियोगिता परीक्षाओं में बैठते हैं तो अक्सर रक्त परिसंचरण तंत्र इनसे सवालों को पूछा जाता है। तो हमने उन सारे क्वेश्चनों को एक बार रिवीजन भी कर लिया। कल हम लोग फिर से मिलेंगे एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, मज़ेदार टॉपिक के साथ, और फिर उस पर डिस्कशन करेंगे। जाने से पहले हम आपको कहेंगे, क्या कहेंगे, हमेशा से कहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एवं शेयर करें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दें और उसमें ऑल कर दें, ताकि आपको कोई भी वीडियो, जो भी वीडियो हम नई से नई वीडियो डालते हैं जो आपके एग्जाम की पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, उसकी नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।